हेलो एवरीवन कैसे हैं आप सब लोग वेल्कम बेक टो मैं चैनल स्टाइड वित अंसी आटी आप लोगों का कल है एट को हिंदी का पेपर 12th क्लास का तो आज एक बार फिर से में आपके लिए जो हिंदी की मतर सारे इंपोर्टन कोशन डिसक्स करने वाली हूं तो प्लीज व वीडियो साथ नहीं देखते हैं तो कोई नहीं आज हम फिर से दुवारा डिसक्स कर लेते हैं और मैं आपको हर्ची समझाते हूं चलूंगी अगर आपने कुछ नहीं पढ़ाए आप डोंट वरी आप प्लीज वीडियो को देखेएगा और धान से सुनिएगा एंड तक ठी करते हैं तो देखिए आपका कोट हुथ है 301 तो यह सेट आपको यह सेट की बात में कर रहे हूं तो आपको क्या करना है फ्रेंड्स मैं आपको इंपॉर्टिंट चेटर लाश्म बता दूंगी एक बर आपको डिसक्स कर लेते हैं तापकि आपको यह क्लियर हो जाए कि जाएगा इस तरह का पर आपको यह कर लोंगा तो आपको मुश्किल से मुश्किल चीज भी आपको एजी लगने लग जाती है ठीक है तो यह देखिए पहले आपका फर्स्ट प्रस्ट जो आता है उसमें आपको एक पोयम जाती है एक स्टैंजा गध्यान शाता है एक आभय जाएगा आप सारे कोशन टैंट कर पाएंगे इजीली आपको कोई कोशन जात करने की जरूत नहीं है ठीक है जैसे यह पोयम आ गई है इसका यह आपके सामने कोशन पूछे गए हैं मावसुंद्रा इसमें तो इसमें पेडों को काटने का मतलब पताया गया है मत काटो तु यहां पर बोल रहा है कि मावसुंद्रा का लज्ज वासन किसे किया गया है मत काटो तु यह पेड्र रजज वासन बत्त उन लोगों को कहा गया है न कि जो बेश्रम होकर पेड़ों को काटते हैं ना उन लोगों को बता रहा है पॉइंट आट कर रहा है नहीं कि तुम ऐसे अलग जावाद में बेश्रम लोग हो जो मतलब इस पेड़ों को काट रहे हो इस वज़े से यहां पे आप अपने आप भी लिख सकते हो ठीक है अब यह ब करना के नहीं कर सकते हो तुम बहुत पच्ता होगे कभी न ऐसा क्यूंका सिम्पल सी बात है जब पेड़ कट जाएंगे है ना पेड़ों से जो हमें कितनी चीज़े मिलती है ठीक है तो कैसा होगा जीवन मनुश्य का पस्ताने वाला ही तो होगा ठीक है प्रेड़ों को काट जो दुनिया भर की बीमारियां है वह पनपेंगी जो हमारे सूर्य का प्रकास डायरेक्ट पड़ेगा तिक है जिसकी वज़े से क्या होगा उनता बढ़ेगा बूता बढ़ेगा है ना तो पशु पक्षी जो है वह मरने लगेंगे ठीक है यह सब होता है तो इस तरह से साथी ढूर की आपके पांच उपांच नंबर यह पर क्लियर है दिख्राए आपको साथ सुआ है नेक्स आपके घद्रम को पढ़ने यह भी फिरी के नंबर है आपके किते नंबर काता है देख लेते हैं दो तीन चार पांच संबनागे सबस्सक्राइब ऑब दोछ दुर नव incubator error जीवन के दो गाले संबन्त गया दोटें से जोड़े हैं क्योंकि certificate प्रकाश प्रांपटे करते हैं तो यहां से आपने लिगदिया तो मुझञा है जिसको इजासा और सक्षाथित को नियुक्ति कि भी सिऱ्ाइज विश्वायाान गाई सब्सक्राइब करना चाहिए इस तरह से आपको यह सब करने होते हैं आपको लग रहा होगा आप इसकी मतलब स्क्रिंशॉट लिजी आप उसकी स्वाल कर लें अगर यह वैसे प्रिवेस यह का पेपर उसमें से मैं आपको बता रही हूं कि किस तरह से कोशन पूछी आते हैं क्योंकि लाज्ट टाइम पर बने जो बच्चों को वाली वीडियो प्लोट करें जिन बच्चों ने देखा हू आगये दो चक्षू लैन कुछ भी आप सकते हो नैना वियोग में उपसर उपसर जब भी आपसे पूछा जाना तो आगेगा देखना आगे का वर्ट पीछे का जट मली इसमें लु अको सर्ग और जब भी आपसे पुछे जाए तो पीछे का देखना ठीक है यह कोप सरक पर तो पांच नमबर आपके यहां पूरे होते हैं तो आपने कित्ते हो गए आपके हो गए 21 नमबर का पेपर आपने यहां पे अटेंट कर चुके हो ठीक है चली आगे चलते हैं यह देखिये अब आपको क्या आता है सार लेखन ठीक है मैं आपको इंग्लीच में भी बताया था इंग्लीच में इडी में और इसी है आपको एक बड़ा से पार बस्दूर्ब द्याटे जाता है ठीक है एक से क्रुड़ा से अथिर्चे यह गश्ट्रवwał माफ पार्ड़न अगर एक पेज लगता है तो इसमें क्या करोंगे फ्रेंड इसमें क्या करोंगे पले से पड़ोगी हम अने चोटे बड़े घहरों में बटे हुए हैं कोई द्रम का घहरा है तो कोई जाती का है कोई देश का मतलब घहरा है तो कोई समाज और वन्ष परिवार का इन गहरों में बनकर हम भूल गए हैं कि हम सबसे पहले मनुष्ये हैं प्रेम, त्याग, करूना, सानुभूती से बरे मनुष्ये, एक दूसरे के सुख दुख से विचलित और प्रभावित होने वाले मनुष्ये समझा, अब इसको पढ़ जो पर होना चाहिए कि सबसे पहले मनुष्ये हैं तो इस चीज को अफ तीन लाइन का कोश्चन में ने ने एक लेन में बता दिया अपको ठीक है, और मनुष्ये को एक दूसरे के सुख दुख से मतलब विचलित नी होना मतलब भठकना नहीं चाहिए हमें साहता करने आप पढ़ोगे ना दो बार आपको समझ आ जागा आपको लिखना क्या है अपनी लेंगवज में लिखोगे ना ज्यादा माक्स मिलते हैं यह मैं आपको ट्रिक पता रही हो ठीक है अब आता है आपका आठ नंबर का ऐसे कोई भी कुशन आ जाता है फ्रेंदे को सिकूर्ट अनुशार्शन क्या है विद्यारतिक जीवर में लिख सकते हैं आपके आठ नंबर यहां पक्के होते हैं ठीक है तो समझ आ रहा है ना तो कितने नुम्बर आप देखो इजी आपको पेपर लग रहा होगा ठीक है इतना स्ट्रेस ले रहे हैं कैसे पढ़े कैसे बढ़े क्य में थे लिए मिटेशन वह दख शुक्राइब केंगे अब होता है आपका भाव पल लवन मोश्ट इंपॉर्टन है हमेजा था पाव पर किया होता है तो इसी भी वाकिया में पिसी बी मतलब तो कहावत हिए किलिए वाकिया के अंदर जो भाव शुपाई ना उसको मतलगव पालवन बताना देख राक्त में नहीं किसी इढ़ लाता है के लाता है तो दया धरम का मूल है वह करोगी सित्न होता है इसको निड़ दे करना होता है जिस व्यक्ति कि अंधर देया नहीं होती हो निड़िछम कि हलाता है और अधर मनुष्यस्टा को दर्श आता है2-3 निक्डेनink når फिरी के नमबर आपके तीन यहां मिल जाते हैं अब दोनों में से एक था तो मुझे यह इजी लगा मैंने आपको एक्स्प्रिन कर दिया आप बहुत देड़ तर ट्रैफिक जाम में फस्टे को फिरी के नमबर अपने अनुभाव को लिखना है आप जो ट्रैफिक में आप भी को चात्रवति देने की प्रात्मा के जिए फिरी के चात्र बीटी यहां पर एक पत्र लिखना है आपको संस्था है आपकी पिश्चपन पत्र आप में लिखे हूंगे है नट तुह पूरा कि रहा जाता होगा होगकाका को फूरा है तो इस ताहसे पत्र आप को लिखना अता हिए बत्र में cœur k européiqué से परी परत्र किसे कहते हैं कार्रा रहल दीष किसे कहते हैं कि पर में समस्मों कि एब आपके पर पर इसमें जो आपको सही में आदेश के लिए लोगा कि जो कारेये मं आदेश किसी यहीं के लिए काम को सभ्चान करने के लिए कि अपने कौष लिए कर लोघ है da इस बर मेन आपको बताया है चैकिंग में काफी मत्दब फ्री चैकिंग की जाएगी नंबर ज्यादा काटी मी जाएगे बच्चे ने अगर थोड़ा बहुत भी अटेम्ट किया है उसके मांग सापको दिये जाएगे तो अटेम्ट करने का मतलब यह निया कुछ भी लिख कि आ प्रक्षाओं में तो वित्यचित्र दर्शान है चार नंबर का है आपको कुछ नहीं आपको यहीं बता देदिए आपने सरकल बनाया तीन पार्ट हो रहे हैं तो सबसे ज्यादा पार्ट कॉन सा 50 तो 50 वाला ऐसे ले लिया ठीक है फीट हटी थी वाला ले लिया अब देखो इसी हो गया दर्शादिया चार नंबर आपके हां मिल गए ठीक है चलिए आगे चलते हैं कुछ नंबर नाइन में गद्यांस की सब परसंग से द्याख्या करनी है भाई इसके लिए तो आपको चैप्टर की हिंदी पढ़नी है मैं आपको इंपॉर्टन चैप्टर बता दू अब जाते हैं गोर्राइज कीुछ नंबर आपके यहां अच्टर मिल जाते हैं मिल जकाता है इनकार स्कैक्ट्र जीव न्याद्ट आते हैं मतलब इनका जीव नी आ तो इसको अभी स्किप कर दो तो इसको नहीं करेंगे अब मैं आपको कहानिया में बता दूमी चैप्टर की यह कुष्ण आपको वहां से टाइम्ट हो जाएगा ठीक है आप इंपोर्टन्ट है आपका विराटकी पदमीनी भाईया आठ नम्बर का यह समें से आता है इसको तो कि demographerıs season से इंपोर्टन्ट क्या क्या है तो चलिए तिखाती हूं मैं आपको नहीं दिख रहाए लेकिन आव आँ होप आपको ठेख रहा होगा ठीक है तो आपको ए presence काना सारा ये मेन कोशन है workingいい YouTube you by the Krishna और इसमें क्या है आप स्क्रीन शॉट ले लिजिए और इसको आपको रीड करना है इससे आपको जो छोटे-छोटे कोशन निकल के आते है न वह थवड़े मात्रों में क्लियर हो जाएंगे काफी हथ तक आप क्लियर हो जाएंगे और कोशन आप से पूछ रहा है का आप के राइंड में सटक लीजिए ओठा कि आपको दिक्कत ना उव प्रिएंट पे कुंजर सिंग इसमें गर्येक्र एंगे तो कुंजर सिंग नायक सिंग नायक सिंग उनकी मतबरानी अली मर्दान दंगी कुमुद यह सारे क्रेक्टर आपको पता होने जी कि तो किसने क्या क्य तक हमें समझ आ जाता है कि स्टोरी वे चल गया रहा है खिलियर है ठीक है साफ दिख रहा है आपको ठीक है अब चलिए इसमें से कोशन में आपको तलती इंपोर्टेंट इंपोर्टेंट देखें लास्ट टैम पे भी बहुत कोशन सफसे ते सिक्स कोशन दांगी कन्या कुमु पढ़ लिजेगा इतना टाइम नहीं कि वीडियो बहुत लंबी हो जाएगा अनसर विसके पूर्ड़ूंगी तो नायक सिंग कुंजर सिंग पर क्यों नराज हुआ ठीक है एक से कि आपको आप जादा क्लियर दिख रहा होगा ठीक है तो इसको आप पढ़ लीजिए गा तो आदेश क्या दिया चोटी रानी ने अली मर्दान की साहता पाने के लिए क्या प्रेतन किये फिर आपका आ जाता है अली मर्दान ने राम दयाल को कौन सा काम सौंपा ये कोशन आपको पढ़के जाना है इस बार मुझे लग रहा है कि देवी सिंग के राजा बन जाने प कुवित्त है माकल दीजिए ठीक लियर है यहां तक नेक्स्ट है आपका सिहांसन की लडाई में हालने के बाद कुंजर सिंग पहले कहां गया चोटी रानी में बड़ी रानी को अपने श्रेंटर में कैसे सामिल किया ठीक है ये आपको पढ़ने है इसके बाद के कोश्चन सा कर आप पढ़ना चाहते हैं आपको लग रहा है टाइम है तो आप पढ़ लीजिएगा इसके बाद आता है कि यह वाला कुश्चन सौरी इंपोर्टेंट है कुमुत की रक्षा के विश्य में प्राम ड्यायल ने बड़ी रानी से क्या कहा नेक्स्ट आता है आपका कुंजर स सिंग को अली मर्दान की सायता क्यों अच्छी नहीं लगी ठीक है तो यह सारे कोश्चन फ्रेंट जो है इंपोर्टेंट है जरूर इन अच्छे से बढ़ के जाईगा आपको सारा पढ़ना है आप सारा पढ़ लेजेगा आपको बुख दिख रही है और आपके पास है तो दीये जाने पर अलियम दान ने क्या प्रतिक के लिया थी ठीक है और इसके बाद ही यहां से क्कूंज यह इंपोर्टंट है जिफ व राट में पतन की संभावना पर कुंजर सिंग्ञ ने मुझसे क्या कहा चिक है और अली मर्दान ने बिराट विराता पर तेजी साय प्रत क यह पूछ रहता है कि दॉक्टर विंदवन लाल यह इसका राइटर है इसका और इन्हों ने जिए पर इतिहासर कल्पना के विष्म में आपको बताना है इतिहासर है क्या कलिपना करके उसमें यह लिखा तो इसका आंसर आप एक बाद देख लीजिएगा बस एक बाद il कर लो नेक्ष्ट कोश्चन है यह वाला जो इंपॉर्टन है प्रचित विराट की पढ़नी उपन्यास के विश्वस्तु और संदेश क्या संदेश मिलता है इससे है ना तो यह आप स्टोरी पढ़ोगे तो आपको पता चलिजाएगा कि क्या संदेश है और किस विश्व को लेकर यह बनाए गया विश्वस्तु का मतलब वह होता है तो यह आपको पढ़ना है आपको दिख रहा है साफ क्लियर इसको आप रीट कर लीजिए गा नेक्ष्ट है आपका चरीत्र चित्रन तो आपको इसमें कुमुद का चरीत्र पढ़के जाना है फ्रेंस बहुत आपको पढ़ना है आप देख पा रहे होंगे क्लियर फिर कुंजर सिंग का चरीत्र चित्र पढ़ लीजिएगा कि इसमें क्या-क्या रोल था इसका ठीक है दिख रहा है आपको ठीक है इसके बाद आपको देवी सिंग का वैसे आया नहीं है पर कभी भी कुछ भी पुछे आता है टाइम है तो फुछ पढ़ लीजिएगा इसके बाद ये देवी सिंग का चरी चित्र नहीं है पढ़ना है तो पढ़ लीजिएगा तो दिखां देती हूं बस आपको पूरा कि अब है आपका अली मर्दाना का चित्र अली मर्दान पॉर्टेंट है ये भी बहुत ज़्यादा ठीक है इसके बाद जो कोश्चिंस है वो ये आता है डॉक्टर विरिंदरवन लाल वर्मा दौरा रजीत विराट की पद्मिनी उपन्यास की भाशा सैली भाशा सैली की विशेशता है और समवाद योजना दोनों ही इंपोर्टे यह कोश्चिंस पर यहां से नहीं पढ़ना मैं बताती है कहां से पढ़ना है यहां पर पूछा ना विराट की पद्मिनी उपन्यास की संबाद योजना तो कितना पढ़ना आपको की पद्मिनी उपन्यास पात्रों के जो संबाद हैं वो भरे पड़े हैं इसमें क्या है वि को लिख देने हैं that's it हो गया ठीक है ना उधारन आपने दो दे दिए एक और दो किसी का भी दे दो ठीक है तो यहां तक करना है बस पूरा बढ़ने की जुरत नहीं है आपको यहां से करना है हर किसी की भाषा में आप क्या बताते हो कि वर्मा जी ने अपनी भाषा में अर्वी भाषा के सब्दों का प्रयुक किया है आप कुछ तस्रम सब्द दोचार याद कर लिए जो आपको याद हो रहें इन में से अब आगे चलते हैं इसके बाद तो चलिए अब बात करते हैं खंड खा की और जो आता है आपका 15 मार्क्स का ठीक है तो अगर आपने 15 मार्क्स का यह भी कर लिया ना तो आपने अगर दो तीन मतल़ ग्रैमर के कोशन कर लिए और एक दो पैसिस कर दे तब भी आप पास हो जाओगे ठीक है तो चलिए इसको तो हमें छोड़ना ही नहीं क्योंकि बहुत इंपोर्टन है और इसमें से सारे मां बता दूंगी उन्हीं में से आते हैं एक यह प्रुइब कर कर रह जाना है ठीक है तो तो फेंज इसमें दो उत्तर क्या एं точ Fotis ballot मांक्स का था जिसमें से आपको क्याक्ष कांना है वो मैं आ आपको पता है एक तो सबसे पहले और देखे होगी अभी जब से कुरूना आया है तो आपको आपको आपने जी पे गूगल पे यह सारी आप पे आ गही है इनके थूर पेइमेंट की जाती है तो ओनलाइन पे ज्यादा जोड़ दिया जाने लगा जब से संचार कांती में विक पर देखे जब से संचार आया तो जो प्राइविट सेक्टर होता है उस पर बहुत जादा मत्ता आपको कॉमपटिशन देखने को भी मिल रहा है एक टूथपेस आप लगा लो एक्जामबल अगर आप कोल गेट लगा लो अज कितने ब्रैंड आगए तो एक टूथपेस के अब्राइब कितने सारे अवेलेवन हैं मार्केट में सब बढ़ चड़कर क्या करते हैं प्रचार करते हैं टेवी के थूरू रेडियो के थूरू एफट एंडरनेट के थूरू मैसेज के थूरू तो इसे क्या होता है आपका इलेक्ट्रोनिक का प्रियोग बहुत जादा के क्या होता था कि पहले जब से पहले हमें सूचना के लिए किस पर डिपैंट रहना पड़ता था रेडियो पर हम सुन लेते थे जादा से यादा है ना अखवार पर देख लेते थे लेकिन आज की देट में आपको एक न्यूस पाने के लिए फैक्स मशीन है पेजर है फोन हो यूग में ऐसा वर्दान शिद्ध हो चुका है आज के यूग में इसमें आप हर काम कर सकते हैं जल्दी आपको रिजल्ट ये देता है वाकि आप जो मर्जी इसमें लिखना चाहों और आप लिख सकते हो ठीक है प्रेंट्स ओवी वैन आपको पता ही है आपने बड़े-बड़े रिपोर्टर्स होते न्यूज रिपोर्टर होते उनके साथ एक वैन चलती होगी तो चलता फिरता एक परसारण में काम आने वाला यंत्र है ये ठीक है तो इसमें क्या होता है इसे कंप्यूटर और कैमरे से जोड़ दिया जाता है जिससे आप कहीं भी मतावाज रिकौर्ड कर सकते हैं अंटिना के जरे सिधा समाचार आप कारेले तक पहुचा सकते हैं इंटरनेट आपको पता ही होगा एक जाल है जिससे आप मजजिस में पूरे दुनिया को ना एक उसमें बांद दिया है ठीक है एक सूतर पर बांद दिया है इंटरनेट के जरीए आप कोई भी सूचना मिंटों में पास सकते हो देश विदेश की घटनाई भी आप अपने घर बैटे देख सकते हो मनननजन के तरीके भी आप यहां पर ढूंड सकते हो इंटरनेट से आपका जो कावें बहुत ज्यादा हो गया है रहे आज की टाइम पर इमेल आपको बता है इमेल क्या होती है इलेक्टरनिक मेल होती है जो इंटरनेट से समचालिज घर बैट अगर आपको किसी में सिंदियान है इस डे देज पीज यह को कि जा आपको लग दिया होगा कि questions आते हैं जो मैं बताती हूं आते हैं अगर आपने यह पढ़ लिए तो आपको अभी आप देखेंगे जितने questions पहले हैं आपको लास्ट आप जो कह रहे हो ना जो वीडियो क्लियर नहीं है पर में बोला तो है questions आप उन questions को देखिए और पेपर को match कीजिए आप पेपर को match करोगे जब नवंबर का 2021 का आप देखो कि maximum question आयते friends इसमें कोई जूट लिए मैंने आपको example दिखा भी दिया और यह मैंने पहले भी डिसकस किया और यह paper में आप देखो बाद में आया ठीक है अभी मापको one by one सारे questions दिखाऊंगी तो संचार मैंने आपको बता दिया computer के बारे में क्या जानते स्पर्श करो मैं बता चुकी हो अभी आपको आपको अगर यह पढ़ना इतना बड़ा तो आप पढ़ सकते हैं लेकिन अपना टाइम नहीं हमारे पास मैं जो बता रही है आप easily उसको सुन लीजिए को कि सुना हुआ और द कोई यूज नहीं हो रहा है ठीक है अपनी लेंगेज में इतना लिखो कि उतना अच्छा है इसको पढ़ने से अच्छा नेस्ट कोशन आपका संचार क्रांती के लाब में पहले भी बता चुकी पूरी दुनिया को इसका लाब हुआ इसे व्यपार जगत में क्रांती सी आ ग सब में आपस में क्या होता है कोई कोई केट कर दिखा रहा है तो इस चीज इसका नुकसान वहए वैपारी परतिस परदा बहुत जादा बड़ी है वांगी लाब आपको मैं बता चुकि परसार परचार करने में बहुत जादा असानी हुई है अपने प्रोडट्स को बेचन के उद्देशे लिखिए तो मैं आपको पता हूँ संचार के माध्यम होता है जिनके द्वारा आप संदेश पहुचाते हो अपने विचारों को पचाते हो दूसरों तक उन्हें कहते हैं ठीक है ना पहले क्या होता था फ्रेंड्स आप लिखकर पहले दो माध्यम थे लिखित और मौकिक या तो बोल के या लिख के त California चे लेकिना ट्रिके आज के जमाने में समाचार पत्रों ठीक है रिड्यों और दूर दशन वगयरे का भी मिस्तिमाल किया जा बाइडुए के ठूरो तते ही आप सून सकते हो और देख सकते हो आप बारपाइड़ एक चीह तो आप सुनना और देख ने सकते हो भोर हो जाओगे तो इसके लिए क्या किया जाने लगाए फ्रेंड्स आज की डेट में बहुत सारे चैनल बनते गए हैं अगर आप मूवी देखो, सीरियल देखो, न्यूस देखो, तो सारे आपको सूचना ही पहुचाते हैं, हर जगा से आप कुछ ना कुछ सीखते ही हो, यह आपको भी पता है, ठीक है, तो आज क्या हो रहा है, आज के जमाने में आप देख रहे हो, आस तक है, इस्टार प्लस है कि टोटल टीवी हो गया है, तो न्यूस सिनेमा के वल फिल्में दिखाता है, इसी तरह जी टीवी है, धारवाइक दिखाता है, तो इस तरह से क्या कर रहे हैं, तिरे दिरे हमारे साथ क्या कर रहे हैं, अपनी विचारों को प्रकट कर रहे हैं, नाटक के तुरू भी तो सब्सक्राइब तो इसमें यह है कि आप घर बैटे सबसे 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 सब्सक्राइबल होता है कोई भी से परचेस कर सकता है आप लेडियो नहीं कर सकते आप टीवी नहीं करी सकते तो आप अकवार के घर बैटे देज विदेज की खबरे पढ़ सकते हो ठीक है न मिंटों में पढ़ सकते हो तो यह इसकी एक उप्योगीता है और सबसे पहले जो प्रेस की सोतंतरता है वो यहीं पर अकवार में ही लागू की गई थी जिसमें प्रेस कुछ भी चाप सकते है बिना किसी रोग टोपके ठीक है न तो अकवार से ही स्टार्ट किया गया था आप तो नियूज में भी प्रेस कुछ भी दिखा सकते बिना किसी रोटर्ट में किसी प्रदार का दबाव नहीं है किसी नेता के अंडर में वो नहीं होते है किसी से वो नहीं डपते तो यह मन्या घोता है ठीक है बाकी इसको आप एक वर पढ़ लीजिएगा जो है आपको समझ आ जाएगा अच्छे से नेक्स्ट है आपका सम्वादाता सम्मिलन ये इस बार कोशन पूछा गया था ठीक है न जो भी पेपर गए है तो ये क्या होता है इसमें चर्चा आपको करने हैं देखे ये पेपर में आप देख रहे हो सम्वादाता सम्मिलन कौन आयोजित करता है और क्यों आयोजित करता है तो मैं आपको बता देती हूँ इसे कहते हैं प्रेस मीडिया बुला लेते हैं आपने देखा होगा आई दिन मीडिया भी बुलाते रहते हैं तो इसमें क्या होता है फ्रेंस क्यों बुलाते हैं मीडिया वो लोग अपनी योजने बताने के लिए या कुछ से इंफॉर्म करना है आप लोगों को तो आपके थुरू वो पूरी दुनिया को इंफॉर्म कर देते हैं नाटक में देखा है मीडिया बुलाई है कि रणवीर साधी कर रहा है रिया से तो पूरे सब को न्यूस में छप गया कि हां साधी कर रहा है रिया से तो इस तरह से न्यूस फेलानी होती है और यह कोई भी बुला सकता है जरूरी नहीं है कोई मतलब सरकारी बुलाए सरकारी ज तो इसमें क्या होता है आप क्या करते हो सबके सामने क्योजनाई सूचनाई देते हैं और इनी सोचनाओं को समवाद आता समाचार में के रूप में अकवारों में भीज देते हैं सबको पता चल जाता है क्लियर हो गया I hope आपको अच्छे से क्लियर हो नेक्स्ट है आपका विज्ञापन पर संचे प्रुपटी विज्ञापन के बारे में आपको मुझे नहीं रहता बताना जाए आपको पता है अब दिन भर टीवी में बीच-बीच में आप सीरियल देख रहे हैं मुवी देख रह जब द्यान के चीकिश्ट जान को हो यह इसंगी महाचन को बना डालते है इससे क्या होता है कि तुरूबी इंफ़िशन दी जाती है पर एक्राक्टिव में कहते है आजम करूं 12正 Ainbol घृक्ट्वार, स्कस्चिव कर को यहां हो रहते है मेंने आप इंट्रस्टा आता है अब साधे भीए आप देखते भी और समझते भी तो मतलब काटून क्या है है जन्पेंगे चित्र होता है इसके दवारा भी सामध के तो वो भी कार्टून के थू आपको दिखाए जाते हैं बागे आपको एक साइस रीड करना है आपको इसको रीड कर लीजिएगा नेस्ट कोशन है आलेक संपात के धारवाहिक इनको टिपड़ी देनी है संजेप में या पढ़ लीजिएगा इसमें से आपका ये कोशन पूछा गया था लास्ट टाइम पर संपात की है मत्ब संपात के किसे कहते हैं एक विशेशता हैं बताईए आपको है न ये कोशन आया था तो संपात के बता चुक्ति हूं किसी भी अकवार का हिर्दे कहलाता है ये किसी मैप पूर घटना सरकार के फैसले समाजी समस्या आदी पर टिपड़ी होती है समाचार घटनाओं और इस्ततियों की तथ्यात्मक जानकारी मतब जैसा है फैक्ट दिखाया जाता है मगर संपात किये उन विचारात्मक टिपड़ी करते हैं इससे समाचार पत्र की नीती या दुष्टी कौन का पताया लगा जा सकता है इसमें संपातन किसी घटना समस्ता है नीती घट फैसले पर अगर बोचरी किसमें देखते हैं जैसे कि महा अपने महाभारत में देखा हो जितरा संजे ने बताया था धिरितराष्ट को महाभारत का युद आखो देखा हाल सब सुनाया था आँखो देखा मतलब जो आप देखते हो तो आज इसको कौन बता रहा है इलेक्ट्रोनिक आपको पता ही है कैसे है कैसे हैं घर बैठे टीवी में देखलेते हैं और आज आपको पता ही होगा पहले आप जो पंदरràगा भाता हैं दूर दर धर्शन यु आया काता था आज डूनिया भर के मतल्यूघी Muhartha उन भीमें आपको त्वी जनवड़ी की प्रेड़ दिखा द बच्चों की कॉमिक की बुक देख लो चुटकी लोगी तो उसमें आपने बच्चों की कानियों की वो एक्जामपल ले लो पत्र पत्री काई ले लो उसमें लिखानी होता आप बस देखोगा आप समझ जाओगा ये बूल क्या रहा है आपको अच्छे से ठीक है और ज्यादा पढ़ने का कुछ है नहीं कि आपको पढ़ना है तो आप इसको पढ़ लीजिएगा अब देखिए वारता भेडवारता में अंतर को वारता जोती है वो क्या है अकाशवानी की एक विदा है जिसमें किसी भी विशेय पर डिटेल में च सब्सक्राइब कर देखिए तो उसने क्या करा एक टाइम दे लिया न्यूज चैनल को या कहीं पर इस टाइम पर 5-6 बजे तक मैं सारे जियो के बारें बताऊंगा तो सभी पहलों पर वो सरल भासा में सबको अबताएगा ताकि जितने भी उसके यूजर है उनको क्लियर हो लेकिन भेट वारता क्या होती है आपने देखा होगा जब भी कोई केस होता है राजनीती तो तरह तरह कि आम आदीन पार्टी का एक बंदा भी बैठा है तो यह कहती है और यह समाचार के माध्य हमने क्या करती है विश्वशनिय आपको विश्वास आता है कि से घृत्टा एकांत में सवाल जवाब करें उसे कहते हैं तो बाकि आप पढ़ ले ना हर दिन तो आप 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 बताईये आप बताईये आप बताईये लेकिन हम यह जो जनता है घर बैटे समझ जाते कौन कितना सही है कौन कितना पानी में से से रिटियो के समाचारों वाचक वह वह कुछन की विशेजथा बताЗीई तो विशेषी होता है तो क्या विशेषा होना चाहिए यह दूसरों कौ ठाल पाएगा सवर अच्छा होना चीए सुदुचानल होना चीए यह नि आपको आप बोल ला है थीक है भाषा का घ्यान उसे अच्छा होना चीए कमांड अच्छी होनी चीए इसकी भाषा में समाचार पढ़ने की विशिष्ट सैली होनी चाहिए यही दो चार गुन है जो आपको याद जुग मैं बोल जए किपस बдеहруंने की तो कि जुच विशेश्टा होती है और हमाव बहुतर होना चाहिए उसका पहनावब को पहनाव खात होना चाहिए उसका पाना चाहिए उसका रंगरूप असवदान होना चाहिए तो निक्रीब यह पarढ़ने के लिए सारे मेक अप कर कि क्या क्या होना चाहिए जो क्या क्वालिटी समय होनी चाहिए और आपको ऐसा पेराग्राफ में नहीं लिखना है जैसा मैं वतारीं नोग पॉइंट में पोइंट्स में लिख देना खतम नेक्स्ट कोश्ण आपका रेडियो दूर्दर्षन की भाश्रा में क्या अंतर है ठीक स्पष्ट कीजिए तुम आपको तादु फिरंट देखो दोनों ही आपके मतल्द दोनों ही संचार माध्या में लेकिन जो दूसरा है अगर रेडियो है इसमें सुन सकते हो यह कि पर दोनों ही दूसरा रेडियो में भाशा मतलब जो बूलने वाला उसको जादा सब्दों का परियोग करना परता है क्योंकि सब्दों की महार है सब्द अच्छे बोलेगा तो तुम सुनों गे लेकिन दूर दर्शन में क्या है वाशा के लिए सब्द कम भी हो ना चित्र औ आपको काटून डाल दिये तो उससे भी आपको इन्फोर्मिशन बिल जाती है तो यह नेक्ष्ट डिफरेंस है ठीक है बाकि आपको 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 पिपर में याद आ जाएगा अब नेक्स्ट कोशन कुछ कोशन में यह लिखे हैं आप इन्वे देख लिए ना पत्रकारीत समाचार प्राप्त करने के सोथ भी मैं आपको बता चुकी हूं रेडियो हो गया दूर दर्शन हो गया टीवी हो गया और अपका न्यूस पेपर हो गया ठीक है और इन तीनों से हमें क्या मिलती है न्यूस मिलती है अब फ्रेंड्स एक कोशन यह है इस बार इंपोर्टेंट समाचार पत्रों की भाषा बताईए भाषा के गुण दोस्त अभी पुछली जाते हैं तो आप जो न्यूस पेपर पड़ते हो तो उसमें कहा के क्वालिटी जोनी चीए उसकी लैग विजन है ठीक है और समाचार पत्रों की भाषा का लोगों पर क्या प्रभा पड़ता है समाचार पत्रों की भाषा का बड़ा लाब होता है कि समाचार पत्रों में वही स्थान के अकॉर्डिंग भाषा उप्योग की जाती है आज का तुम्हें देखा होगा समाचार पत्रों कहीं बहाशों में प्रिंट होने लगा है पहले सिरफ इंदी बहा करता था अब मतलब उर्दू है उर्दू में भी समाचार बनने लगे हैं तो मतलब इसका एक्जाम पर यह है कि भाष्रा ऐसी हो जो लोगों को समझ आए लोगों को जिसमें लोगों को परभाप केस कप पड़ेगा जब लोगों को समझ आएगी अपने इंडिया में हर लैंग्वेज से सब मैं य जो किससे क्या होता है? जो पढ़ने वाला होता है उसको ऐसीली समझ आ जाता है अब इसका दोष में हूं जबेसे लंग इसाहिता है वब का ने इसकेchny लोड़ेम ने बॉकता होसमें आपिकिसे कंने हो को सब सेख़वाने है उसमें अलग हिंदी लिखी होती है करते हैं डीब घहराई वाली हिंदी जैसे आप अभी पढ़ रहे हो यही एक लाइन में तुम्हें समाचर बत्रों की भाषा के बारे में यह तो सही है तो सही है ऐसे बोल रहा है ना कि सरस और आम बोलचाल की भाषा होनी चाहिए तो इक पढ़ने की जुरुत नहीं है एक दो नम्मर के लिए क्या इतनी जान डाल दोगे इसमें बाकि इतना मैंने जो बता दिया वह आप याद रखना इसकी क्वालिटी भी बता दी और इसका दूश भी बता दिया परभाव कैसे पढ़ता है वह भी मैं आपको बता दिया यह लो प्रस्क बोलूंगी कि आप यही करें हंडखा क्यों किसके कुछन मने प्रैक्टिस कराएं आपको इसमें सारे को बता चुकि हूं क्या क्या चीज क्या होती यहां पर इवह को पूचे गई ते समाचार पत्रों की भाषा का क्या परभाव पड़ा यह मैं आपको सम्धा चु आपको पुराना सोफा बेचना चाहते हो तो समाचार पत्र के लिए विग्यापन कोई भी और उसमें सारे पीछे के वर विग्यापन देखना कैसे लिखा जाता है बस इसका सबसे बड़ी ट्रिक आपको यहीं दूंगी एक विग्यापन को मैंन सेट कर लो सारे वैसी लिख कोई देख लेना एक डब्बे में बने होते हैं छोटे-छोटे उत्ता इतना होता है तीन अमबर आपके फिरीक हो जाते हैं ठीक है तो चलिए फ्रेंड सब मोस्ट इंपोर्टन है जो वह मैं आपको बता दूं जो दो हमेशा आते हैं दो के अर्थ बताईए कथा मुकत रू जाता है तीनों नाम इसी के हैं ठीक है फिर आपका एक आता है फीचर फीचर के बाद आपका इस पेज में आ जाता है श्रम जीवी पत्रकार क्या होते हैं संपादगी अकक्ष क्या होते हैं समभाद दाता पड़ चले जाना कोई बात नहीं ठीक है फिर यहां पे संसकरन क्य सब्सक्राइब सब्सक्राइब heade line or dust sheets , heaar austin operation , clear here त्वियर से स्थंभ और कॉलम जो भी लिखा वाजा पेपर में वह आपको पढ़ना है कार्टून हाथ से पट्टी क्या होती है और यहां पे 1 तडित समाचार फ्लैश और यह आपका धमाका स्कुप यह क्या होता है ठीक है फिर अगर इस पेज में देखा जाए तो संपाद के आप स्क्रिंशोट रिलिजा पढ़ लीजिगा संपाद के क्या होता है मैं ने देखो आया दा ना देखी मैं दिखाती हूं आपको यह आया है पिछले पेपर में क्या है लाब है ना आप यह लिखो प्रिश्टी ओजना यहां से आखो देखा हाल धारवाइक परीचर्चा यह आपको पढ़ना है यहां से समाचार यह आपको मैं बता चुकте हूं ओबी, वैन, वैन के बारे में मैं आपको बता चुकी हूँ ठीक है यहां से ओबी, वैन, ओबी, वैन के बारे में मैं आपको बता चुकी हूँ समाचार में आपको बता चुकी हूँ अगेन आगया दुबारा से ठीक है फिर यहां पे यह आता है स्टाफर क्या होता है श्ट्रिंगर क्या होते हैं ठीक है यहां से देखा जाए तो फ्रेंड्स यह most important है कभी कभी full form पूछ लियाती है PTI क्या है ABC क्या है ठीक है National Press of India क्या है इंडिया न्यूज और फीचर एलाइंस क्या है युनाइटेड न्यूज और इंडिया क्या है एसोसियेटेड न्यूज और फीचर यह बढ़के जबू चलेज़ेगे इसी के साथ आपका खंडखा पूरी तरह से कंप्लीट हो जाता है फिर कोशन में आपको बताती फ्रेंस को साथ बिधारा क्या होती है फिक है यह आपको पढ़ना है उसके बाद आपको पढ़ना है याप सबकी विषेश्वते हैं स готовStight स भखती मत्ब जो भकती में विश्वास टियंदे अब आप खुद भी पोईंट बना सकते हैं झ 냐ए प्रज कर दो कर दो है इसमें नारियों का चित्रन किया गया है नारी के विविन रूपों के बारे बताया गया है ठीक है भाषा ब्रज का प्रयोग किया गया है बस याद रखो यही आपको लिखना है ब्रज भाषा में जाधा प्रयोग किया गया है और नाइका भेद इसका बर्णन किया गया है धीक है भारते दू यूग की विशेस्ता है लास्ट टायम पे पूछा गया था विशेस्ता है आपको साब-साफकी बढ़के जानी हैं तो इ यह बंद श्युटर्ण के अरे में देज भक्ति के बार में बड़ा बखहन किया गया है यह राज्य भक्ति को जादומह mismos मुझाола यह लोद जांत है आज हम सुनते तो हम कहते हैं इनका दिरोत करो, तो इससे क्या होगा, हमारा जीवनी तो सुधरेगा, ठीके, बाकी इसका एक प्रेंट यह हो गए, जो मैंने बताए था, दो प्रेंट मैंने बता दी, एक तरकरती चित्रन, तीन प्रेंट इसके पढ़ जाईएगा, खत्म यौ सेम लिख सकते हो भारते अंदु युक वाला, इसमें भी कुछ आदा नहीं है, ठीक है, और फिर जन साधान, जन जीवन चीतरन, ठीक है, मानवियता पे विकास किया है नोने, बस तीन प्रेंट, और कुछ नहीं पढ़ना, तीन प्रेंट जो मांखे हैं यही पढ़ने, ठीक मुझे लग रहा है चायावाद की विशेष्टाएं आपसे पूछी जा सकती है, तो देखो चायावाद आते ही ना, आप समझो चायावाद क्या है, चायावाद में ना, सूख दूख, आंसू, ऐसे से कभीता हैं महादेवी जी ने भी, महादेव एर्मा जी ने, तो bullish नावी में इनकों है आथा है कि नेकिश्टफऑ कर देना राष्ट प्रेम वाला राष्ट प्रेम से ओत्वे हैं कि सारी रचना है सम्में, ऐसी मतलब ऐसे ऐसे काववियों की रचना के जिन्से राष्ट प्रेम की भावना ऊपर के सामने आती है और मानफ्तावाद वाला, सबसे बड़े थे राम कृष्ण परमेहन से रिखा लो स्वामी विवेकानन मिला लो तो यह सब इन्होंने प्रेड़ना दी है ठीक है विश्व प्रेम को दर्साया ऐसी लिखना यह सब कुछ लिखने की जरूरत नहीं है ठीक है तो फ्रेंट्स इसी के साथ आपका दो नंबर कुछन यह भी मैंने करवा दिया तो चलिए आपको इंपोर्टेंट चैप्टर बताती जो आपको बढ़के जाने हैं तो फ्रेंड्स यह हैं आपके चैप्टर जिसमें रैदास तुलसीदास मीराबाई रहीम दो कलाकार ठीक है और यहां से बिहारी पदमाकर सूरेकांत्र अनुरादा मोस्ट इंपोर्टेंट इनकी आपको हिंदी बढ़के जाना सार पड़के जाना है और इससे आप सारे कोशन कर लोगे जो भी आपसे पूछे जाएंगे ठीक है यह देखे फ्रेंस लास्ट ताइम मैंने यह बताया था कि बहुत जादा इंपोर्टेंट है और कर दूछ से कोशन मेंने आयं को देखे और एक यह ब boyg कोशन में आया यहाँ तो देखे वह मैंने कर媒ा रहा रहता है तो इस तरह से आपको ना एक क्या करना है मतलब शितने ही भी यह फोर्वे फट्ट है रहें उनका आपको टिक आनी saaht हतों पढ़ना हिया मोध कहते हैं ये केंद्रिए भाव यह अपको पड़कर जरूर ज़रूर जाना तिमाये प्तथर मेंfish Rs. वह तोर्ते पत्थर में भी रभफ। कईभर पूछाए कईद्रिए भपूचा ए कवीता का है तो आपको से खूड़ना नहीं को पिर बोखना हैmy यह मत बोलना मैं आपने यह नहीं बढ़ाया था के इंद्रे भावी पढ़के जाना होता है तो यह सारे इंपोर्टेंट है मैंने शान मार दिये थे और इसी के साथ आपकी पूरा मैंने कोर्स करा दिया है हाँ मुझे एक चीज़ और समझानी आपको आप यह जुरूर देख लीजिए का प्रतिवेदन क्या है और इसके तत्व है ना तो यह मेरा मिस कर जिया सॉरी और यह पूछा ने गया हो सकता है इस बार पूछने कोई भरोसा नहीं होता उनका तो फ्रेंस प्रतिवेदन होता है किसी भी घटना और इस्तती का क्यों तो आपको इसके तत्व बता दूं फर्स पंड यह पढ़ लेना मुखे तत्व घटना विशे इस्तती और प्रतिवेदन तब लिखा जाता है जब किसी विवादित पर्शन घटना दुर घटना या इस्तती गड़बड़ी आदिगी जानकारी की कारवाई की जानी है ठीक ह एक स्मीठी गठित की जाती है ताकि सच्चाही तक पूँचा जा सके सच्चाही तक पुछने का प्रेतन की जाता है कि स्धिय हुआ थिक सगा इसी ने बहुत चाहे इतने अपिसार करो तो आप अपने विचार पर इस चोट करते को कि? आपी टीपने है। अबको पूर्छियोब देखना होती, मютंको बढ़े की और फ्रो को इतना बड़ा को नोयगत जाता है यह तक अपको पढ़नाः इस में आपका यह क्या आजाता जाता कभी और अपने साथ उनकी अप idee पैल्प अब ऍदान को सब्सक्ना कश्चन और प्रेंग अगर वर सब्सक्राइब की ना में झालते हैं और अगर विदियो पैसंड लेंसे पनुप सब्सक्राइब कर दिया है आपका पूरा कोर्स एक ही वीडियो में और अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए ऐसी यूसफुल वीडियो के लिए हमाई चैनल का अपना प्यार सपोर्ट देते रहिए का तब तक के लिए पढ़ते रहिए खुश रहिए थै